हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं यूट्यूब चैनल ब्राइट फ्यूचर दोस्तों आज हम बात करेंगे वेस्टीज के एक बहुत अच्छे हैद केर प्रोड़क्ट के बारे में जिसका नाम है फ्लैक्सिड ओयल ये फ्लैक्सिड ओयल हमारी सिहत के लिए हमारे दिल की सिहत क जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं इससे पहले मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगी कि यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजए सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है तो चलिए बात करते हैं फ्लैक्सिड ओयल के बारे में, फ्लैक्सिड ओयल वेस्टिज कमपनी का एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, जो कि कैपसुल की फॉर्म में इस कमपनी ने उतारा है, यह हमारे ना केवल दिल की सिहत को अच्छा रखने का काम करता है, स्वस्थ रखत दिल की धमनियों में कोलेस्टरोल जमने से उनमें रुकावट आने लगती है, और दिल का कारे बादित होने लगता है, जिसको की बैट कोलेस्टर को हटाने का काम यह फ्लैक्सिड करता है, यह बहुत ही एफेक्टिव और कारगर कैपसूल हैं, जो की वेस्टिज कमपनी के द्वारा बनाए गए है, यह वेस्टिज का एक बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है, जो की पूरी तरह से प्राकृतिक है, और जिसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, आप इसे बेजी जग अपनी जीवन का हिस्सा बना कर अपनी शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं, समस्या हमारे शरीर में नहीं होती, साथ ही मदमे के रोगियों के लिए डाइबरेटीस के पेशन्स के लिए बहुत ही लापकारी प्रोड़क्ट है, इसके साथ ही मावारी में आने वाली सभी समस्याओं को भी खत्क करने में सक्षम है, यह हमारे जोडों को भी स्वस्थ प्रोड़क्ट के लिए डिखने का कारे, इफलेक्सिड और कैप्सूल करते हैं, पूरे शरीर की कारे प्रणाली को भी आच्छी तरह से चलाते हैं, रक्त संचार नॉर्मल होता है, अच्छी तरह से कारे करता है, और जिससे हम किसी भी बिमारी का शिकार होने से, खास तोर स दिल की बिमारियों से जीवन भर बचे रह सकते हैं तो इस प्रोडक्ट को आप अपने जीवन का हिस्सा बना कर अपने आपको पूरी तरह से स्वस्त कर सकते हैं अपने दिल को स्वस्त बना सकते हैं और एक हेल्दी लाइफस्टाल जी सकते हैं इस प्रोडक्ट को मंगाने के लिए आप ईणलाइन पर्चेस कर सकते हैं इस प्रोडक्ट को या फिर आप हमें वाट्सएप पी कर सकते हैं इस प्रोडक्ट को मंगाने के लिए यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगियो तह हमारे चैनल को लाइक करना शेयर करना सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भूल मिलते हैं अगले वीडियो में नहीं जानकारी के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग और विश यू वेल